रज़ायम आज हुसान सिंग राज तुछ को एक साल हो गया है यादे बच्छी है कुछ बोले हैं इंसान को कोई भरोजा ही नहीं है आज है कल नहीं इसलिए हर इंसान को जग जाना चाहिए कि श्रीदेवी जी तिनी बड़ी सूपर डूपर स्टार मैं तो उनकी दिवानी थी फैन पर देश भर वो भी चले गए शुशान संग मेरा दोस्त मुझा आज भी वो याद है जरा नच के दिखाम लोग साथ में कर रहे थे शुशान संग ने का था राकी कि यॉर मैं आई कर दोस्त वाद में पूछा हूस वाडिज बनीगा और जब मेरा पादेशीया सॉंग आया था उनको संग मेरा बहुत पसंद था वो कह रहा था कि मैं स्कूल में था वैने जब तुम स्कूल में था तो मैं बॉलिवुड में आई थी हमारी मत एक जैसी एक आचाल उपर निचे होगा, बहुत मस्ति मस्ति करते थे, गरी जॉली पोरसन, अभी भी यकिन नहीं हो रहा है कि वो नहीं हमारे बीची, ऐसा लग रहा है कि कहीन कहीं शुटिंग कर रहा होगा, कहीन कहीं होगा, अपने जिन्दगी की माला को, यह नो, मोतियों को पोर रहा होगा, यकिन हो रहा है, एक साल हो गया, एक साल हो गया, वक्त कितरह फास भाग जाता है, पता भी नहीं चलता, मैं आज उसको याद करके यही सोच रही थे, मैं भी आज हूँ, कल नहीं, क्या देश की जंता मुझे भी याद करेगी, हाह बता ज़र ला की यह रिए? हाहा, होता है न, फैंस होते है न, फैंस है तो हम है, जंता है तो हम है, बरना हमारी क्या अउकाद है, दूआ दो में सकते हैं, दूआ तो बहुत बड़ी चीज है, मैंने शुषान के लिए दूआ करी है, कि उसे इश्वर, परमेश्वर, स्वर्ग में एक ऐसी जगे दे, जब हम जाए तो हम उसे देखे, मैं तो उपर जाओंगी, पर उसे, हाई शुषान, लेट्स डांस, क्योंकि जो मार दिया जाता है, जिनका वक्त पुरा नहीं होता है, उनके लिए गौड भी आंसू बहाता है, जो जलाद लोग इस दुनिया में है, you know, इश्वर करें, जिनका वक्त पूरा होता है, ना, कैसा है ना के सोर देर सो साल के, लोग यहां रह जाते हैं, और जिनकी जरुरत है, oh my god, मैं दिलिप साब के बारे में भी सोच वी थी, सौ साल के होने वाले हैं, दिलिप साब, वाव, मैं शायरा जी को बोल रही थी, शायरा जी, दिलिप साब ने ऐसा कौन सा आटा खाया है, हमें भी बताओ, जाएव, मैं भी बताया था, जो अपने पती की सेवा करती है, आजकल, की बीवियां कहां अपने पती की सेवा करती है, उनको ऐसला है, जल्दी निकल ले तो प्रपड़ी नाम पे हो जाए, जल्दी निकल ले तो, कुछ बीवियां जो साथ फेरे लेती है, उसको निभाती है, कुछ बीवियां जो इश्वर की तरफ से दी जाती है, वो अच्छी बीवियां होती है, जो पती हो, पती का साथ निभाती है, जैसे एक बीवी थी, जो करोना में अपने पती को मुह में, क्या आप कहते हैं भूंक कर सांस दे रही थी, वो भी वायरेल हुआ था, वो भी बहुत शौकिंग था, तो मैं उस वाट उन लोगों को यह कहना चाहती हूँ, कि आप लोग घर में बैठके हैं न, अड़ोस-पड़ोस में बाते करते हो, वो छोड़ दो, आप लोग जिम काला कम खाओ, सेहत का ध्यान रखो, तल-तल के घी में, तल-तल के डुबो-डुबो के पराठे मत खाओ, हमेशा खाने से पहले, सलाड में सलाड काओ, खाने से पहले, जान है तो जान है, फिर जब बिमारी या बॉड़ी को टच कर लेगी न, आप सांस नहीं ले पाएंगे, हाठ हमारा इतना होता है, पेट हमारा इतना होता है, तो पेट बर-बर के खाना नहीं खाना है, तो ये मेरा मेसेज आपको, कम खाओ, दिन में दस बार खाओ, कम खाओ, तेल में तला-तला मत खाओ, सालड खाओ, क्योंकि कोई भी बिमारी जब आती है, आपको दस्तक नहीं अब ही मेरी मा भी सुधर गई है, डॉक्टर ने हाथ जोड़के बला था, दूद बंद करो, दूद नहीं, मेरी मा ब काली चाई पीती, दूद से चैंसर होता है, दूद बच्चों जो पैदा होते हैं, उनके लिए होता है, और कैल्शियम की तो दवाईया निकली है, अब ये दूद नहीं पीने का, मेरे मा को कैंसर था, कैंसर निकल गया, तो दूद ने मना किया है, कि इंजेक्शन वाला दूद नहीं पीना है, जो जो दूद मिलता है, इंजेक्शन वाला दूद नहीं पीना है, उससे बिमारिया होती है, कैंसर होता है, तो जो दूद ने मेरी मा को आपको बोला, मैं चाहतु हूँ सबकी मापज्जा है, माबाप बज्जा है। इसलिए मैं ये मेसेज दे रही हूँ, खाने में परहेज करो, खाने में ध्यान रखो, तला तला मत खाओ। जिम जाओ, वक करो, दोड़ो। परहेज करें तंदी आपको ये देड़ों, तोंद भार मत लाओ। तरे को बड़े हसी आफिए। तबड़े हसी आई थे तुझे तोंद के, तेरे पापा के तोंद एक्या नहीं है? तेरे पापा को बोल कंखाना खाने थे? मेरे द्रैवर का है, क्या क्या है, वाइ, तैंक यू, आज मेरा पहला दीन है, जै हो, मेरे जिम की, और आज मैं सारे वाट लगा दूगी जिम मार मार के, कि अच्छा हृट लगए, क्या लगया वाद हे भिद मजा इसा हृट है, आप लोग चाहते हैं मैं जरूर? इसा करते हो, ए democrats driven के साथ हमीरा यह तो पोलंगो मेरा क्यू रेकर मैं जरूर लेकर वान वर घ्लता में भी करते हो हां। झाल झाल